हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दोस्तों दो बहुत ही कमाल के स्मार्टफोन्स। एक तो वीवो का टी थ्री एक्स है, ये आपको बहुत ही बढ़िया फोन मिलता है साढ़े तेरह हज़ार का दोस्तों, मतलब ये आपको तेरह हज़ार पाँच सौ में मिल जाएगा। और दूसरी तरफ इन्फिनिक्स ने इसकी टक्कर में लॉन्च करा है दोस्तों वीवो के टी थ्री एक्स के आगे इन्फिनिक्स का नोट फोर्टी एक्स, इससे पंद्रह सौ रुपये महंगा पंद्रह हज़ार में। तो इस वीडियो में मैं दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोनों के अंदर क्या क्या खूबियाँ, क्या क्या कमियाँ हैं, क्या आपको पंद्रह हज़ार में नोट फोर्टी एक्स खरीदना चाहिए या कम रेट में दोस्तों वीवो का टी थ्री एक्स। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। वीवो के टी थ्री एक्स के अंदर आपको साढ़े तेरह हज़ार में अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फोन मिल जाता है रैपर के अंदर। फिर जो है दोस्तों आपको ये कवर दिया गया है कुछ इस तरीके के लुक में, सिंपल ट्रांसपेरेंट यूजर मैनुअल मिल जाते हैं दोस्तों इस तरीके से। और मिल जाती है दोस्तों व्हाइट कलर में केबल जो कि आपको दी गई है एक टाइप सी केबल। केबल की जो लेंथ और क्वालिटी है दोस्तों आपको काफ़ी अच्छी दी गई है, काफ़ी प्रीमियम केबल आपको मिल जाती है, काफ़ी लंबी भी चल जाएगी। और जो दोस्तों इसके बाद रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर में एक फोर्टी फोर वाट का चार्जर, फ्लैश चार्ज यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाता है। चौवालीस वाट का चार्जर दिया गया है, तो स्पीड आपको काफ़ी सही मिल जाती है इसके अंदर। प्राइस के हिसाब से ये सारे बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं दोस्तों वीवो के टी थ्री एक्स के साथ मिलते हैं। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं इसके साथ। चार्जर भी चौवालीस वाट का दिया गया है, कवर भी है, टाइप सी केबल भी है। चलिए देखते हैं अगर आप जो है पंद्रह सौ रुपये ज़्यादा खर्च करते हैं इन्फिनिक्स का नोट फोर्टी एक्स खरीदते हैं तो उसके साथ क्या क्या दिया गया है पंद्रह हज़ार में। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर। इसके बाद जो है दोस्तों कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। एक मिल जाता है दोस्तों कवर सिंपल ट्रांसपेरेंट कुछ इस तरीके के लुक में। फिर मिल जाती है दोस्तों व्हाइट कलर में केबल जो कि आपको दी गई है दोस्तों type C cable, USB to type C cable इसके साथ आपको दी गई है कुछ इस तरीके के लुक में व्हाइट कलर में। तो केबल आपको काफ़ी अच्छी इसके साथ मिल जाती है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये व्हाइट कलर में कुछ इस तरीके के लुक में चार्जर जो कि आपको मिलता है दोस्तों सिर्फ अट्ठारह वाट का चार्जर। अब यहाँ पे जो है दोस्तों थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, चार्जर इसके साथ इतना ज़्यादा फास्ट नहीं दिया गया, मतलब जितना इसका प्राइस है ऐसे ही चार्जर आपको सात आठ हज़ार के फ़ोन्स में भी नौ हज़ार के फ़ोन्स में देखने को मिल जाते हैं। नौ हज़ार के फ़ोन्स में तो आजकल जो है पैंतालीस वाट के चार्जर भी आ रहे हैं, लेकिन इसके साथ अट्ठारह वाट का ये तो ये चीज़ आपको वीवो के टी थ्री एक्स में बहुत ही बढ़िया मिलती है इससे इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स से, क्योंकि दोस्तों एक तो प्राइस कम है, आपको पंद्रह सौ रुपये सस्ता मिलता है उल्टा, और जो है दोस्तों चार्जर ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, केबल की भी क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया है, तो ये चीज़ आपको वीवो के टी थ्री एक्स में ज़्यादा अच्छी मिलती है। इस चीज़ में वीवो टी थ्री एक्स ज़्यादा बढ़िया है इन दोनों फोन्स में। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स में आईफोन लुक में कैमरा मिल जाता है। अगर आपको आईफोन टाइप के फ़ोन्स पसंद हैं और जो है बजट नहीं है तो वो सपना आपको जो है नोट फोर्टी एक्स में पूरा हो जाएगा। लेकिन दोस्तों मतलब थोड़ा सा मतलब इसका प्राइस पंद्रह हज़ार है, उस हिसाब से देखा जाए तो थोड़ा सा मतलब जो है डिज़ाइन अगर यूनिक होता है तो ही बढ़िया लगता है, क्योंकि छः सात हज़ार फ़ोन के मतलब छः सात हज़ार के बजट में जो फ़ोन में मतलब इस तरीके का डिज़ाइन आ जाता है ना आईफोन वाला, तो मतलब खुद इन्फिनिक्स के अंदर काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स जो हैं दोस्तों अवेलेबल हैं छः सात हज़ार के बजट में। Smart eight, smart eight H D, उनके अंदर भी आपको इसी तरीके का कैमरा मिलता है आईफोन लुक में, तो उन्हीं के जैसा ये भी लगता है। लेकिन दोस्तों वीवो के टी थ्री एक्स में डिफरेंट डिज़ाइन आपको मिलता है, थोड़ा सा यूनिक, तो अपना ही आपको अलग डिज़ाइन मिल जाता है। रिंग मतलब रिंग के अंदर आपको जो है मतलब इस तरीके से आपको कैमरा मिलता है और इसमें आपको गोल्डन रिंग में जो है दोस्तों मॉड्यूल दिया गया है जो कि काफ़ी बढ़िया लग रहा है और कलर भी काफ़ी अच्छा है। बाकी डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो तो दोनों के अंदर एक जैसी टाइप की है, प्लास्टिक के टाइप के, तो आपको दिक्कत नहीं होगी। मैट फिनिश में मिलता है दोनों के अंदर डिज़ाइन, तो स्क्रैचेस वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेंगे।
फिंगरप्रिंट्स वगैरह भी नहीं आएंगे। तो डिजाइन की क्वालिटी तो दोनों के अंदर काफी बढ़िया है। लेकिन दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है ना ये चीज़ वीवो के टी थ्री एक्स में बढ़िया ये मिल जाती है, जो मुझे पर्सनली अच्छा लग रहा है कि इसका डिजाइन थोड़ा सा डिफरेंट है, यूनिक है। और आपको जो है दोस्तों इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स में बिल्कुल ही आईफोन के तरीके से मॉड्यूल मिल जाता है कैमरे का। तो इस वजह से मुझे दोस्तों वीवो का टी थ्री एक्स ज़्यादा अच्छा लगा। आपको कौन सा अच्छा लगा दोस्तों इन दोनों में फिर भी कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा, इन्फिनिक्स का नोट फोर्टी एक्स या फिर वीवो का टी थ्री एक्स। चलिए दोनों को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो डिस्प्ले दी गई है वो किसके अंदर ज़्यादा बढ़िया मिलती है। तो इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स के अंदर आपको जो है six point seven eight inches के आसपास डिस्प्ले मिलती है, तकरीबन सात इंच के आसपास। वीवो के टी थ्री एक्स में six point six seven inches की डिस्प्ले दी गई है, साढ़े छह इंच से थोड़ी सी ज़्यादा मिल जाती है। तो डिस्प्ले का साइज में तो इन्फिनिक्स ज़्यादा बड़ा है दोस्तों नोट फोर्टी एक्स। दोनों ही फोन्स के अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है, तो ये चीज़ दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया सिमिलर टाइप की। इसके अलावा दोस्तों दोनों फोन्स के अंदर आपको जो यूजर इंटरफेस मिलता है कुछ इस तरीके से मिल जाता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। तो चलाने में दोस्तों दोनों स्मार्टफोन्स अच्छे तो लगते हैं, लेकिन यूआई मुझे थोड़ा सा वीवो का ज़्यादा बढ़िया लगता है इन्फिनिक्स के कंपैरिजन में, क्योंकि बाहर से तो सभी फोन्स अच्छे होते हैं लेकिन अंदर से एक्सपीरियंस भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। वो चीज़ मुझे वीवो के टी थ्री एक्स की ज़्यादा बढ़िया लग रही है दोस्तों, यूजर इंटरफेस इसका ज़्यादा अच्छा है इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स के कंपैरिजन में। बाकी जो रिफ्रेश रेट है दोनों के अंदर आपको काफ़ी हाई दिया गया है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दोनों के अंदर आपको मिल जाता है। तो जो स्मूथनेस है दोनों के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, एक्सपीरियंस आपको काफ़ी स्मूथ मिल जाएगा, चाहे बात हो इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स की या फिर वीवो के टी थ्री एक्स की, दोनों के अंदर आपको स्मूथनेस काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इस चीज़ को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। लेकिन बात करें तो अब दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो किसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है, ब्राइटनेस में, कलर्स में कौन सा फोन ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर वैसे तो आपको जो है I P S full H D plus display मिलती है। इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स का जैसे प्राइस ज़्यादा है ना, पंद्रह सौ रुपये और महंगा है, तो इसके अंदर एमोलेड डिस्प्ले होती तो और भी ज़्यादा बढ़िया रहता, तो वो चीज़ तो इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। चलिए मैं आपको ब्राइटनेस बिल्कुल फुल करके दोनों की करीब से दिखाता हूँ डिस्प्ले की क्वालिटी में कितना फर्क है। तो दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों पंच होल कैमरे वाला डिजाइन दिया गया है, ये चीज़ आपको दोनों के अंदर सिमिलर टाइप की मिल जाती है। एजिस बेजल्स भी दोनों के अंदर आपको काफ़ी कम और सिमिलर टाइप के जो दिए गए हैं, तो ये चीज़ भी आपको दोनों में सेम मिलती है। लेकिन जब बात आती है दोस्तों डिस्प्ले के कलर्स की और ब्राइटनेस की, तो आप देख सकते हैं क्लियरली वीवो का जो टी थ्री एक्स है दोस्तों ये ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। इसके अंदर आपको जो कलर्स मिलते हैं डिस्प्ले के ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। ब्राइटनेस भी इसके डिस्प्ले की काफ़ी अच्छी है। इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स की डिस्प्ले थोड़ी सी फीकी लग रही है इसके आगे, ब्राइटनेस में थोड़ी सी लो है, तो वो चीज़ आपको जो है दोस्तों ज़्यादा बढ़िया जो है वीवो के टी थ्री एक्स के अंदर देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस को लेकर, कलर्स को लेकर ये आपको और ज़्यादा बेटर मिल जाता है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया दी गई है वीवो के टी थ्री एक्स में। तो डिस्प्ले के कलर्स अगर आपको बढ़िया चाहिए, ब्राइटनेस ज़्यादा अच्छी चाहिए, तो कम रेट में वीवो का टी थ्री एक्स ही ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। जैसे इसके साथ आपको चार्जर बढ़िया मिलता है, इसी तरीके से इसके साथ आपको जो है डिस्प्ले की क्वालिटी भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है और डिजाइन भी मुझे इसी का पसंद आया। बाकी आगे देखते हैं कौन सी चीज़ में कौन सा फोन बढ़िया रहता है। बाकी दोस्तों लेफ्ट साइड पर दोनों में सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड फाइव जी के आप लगा सकते हैं। नीचे की तरफ से देखेंगे charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों फोन्स के अंदर कुछ इस तरीके से। और जो है दोस्तों राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स दिए गए हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों में साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर। ऊपर की साइड से दोस्तों आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको जो है यहाँ पे साइडों से फ्रेम कुछ इस तरीके से दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है। बाकी बात करें रैम और स्टोरेज के बारे में तो वीवो के टी थ्री एक्स में साढ़े बारह, साढ़े तेरह हज़ार में मिलती है चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स में आपको आठ जी बी रैम मिल जाती है दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज के साथ। तो रैम और स्टोरेज में इन्फिनिक्स का नोट फोर्टी एक्स ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों। वीवो का टी थ्री एक्स अगर आप छः सौ अट्ठाईस वाला भी खरीदेंगे ना तो भी आपको साढ़े चौदह हज़ार का पड़ेगा। तो रैम और स्टोरेज में इन्फिनिक्स ज़्यादा बढ़िया है। दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड फोर्टीन, तो ये चीज़ दोनों में बढ़िया मिलती है। इन्फिनिक्स के अंदर वन जीरो एट एमबी का मेन कैमरा है, लेकिन वीवो के टी थ्री एक्स के अंदर फिफ्टी एमबी का कैमरा होने के बाद भी इसकी कैमरे की परफॉर्मेंस आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है। इन दोनों फोन्स के कंपेरिजन में कैमरा ज़्यादा बढ़िया आपको वीवो के अंदर दिया गया है। और दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो बैटरी मिलती है इन्फिनिक्स में दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, लेकिन वीवो के अंदर आपको मिल जाती है छः हज़ार एम एच की बैटरी बैकअप आपको जो है ना दोस्तों वीवो के अंदर और भी बढ़िया मिल जाएगा, चार्जर भी इसके साथ ज़्यादा बढ़िया मिलता है। और दोस्तों बात करें प्रोसेसर के बारे में तो इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स में मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्सटी थ्री हंड्रेड मिलता है और स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन प्रोसेसर में आप, आपको मिल जाता है दोस्तों वीवो टी थ्री एक्स के अंदर। तो परफॉर्मेंस में भी जो है आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है वीवो का टी थ्री एक्स, इसके अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। जो इन्फिनिक्स के नोट फोर्टी एक्स में प्रोसेसर है ना दोस्तों, ये आपको जो है दस हज़ार के फ़ोन्स में भी आजकल देखने को मिल रहा है। और जो वीवो के टी थ्री एक्स के अंदर आपको प्रोसेसर दिया गया है, ये आपको बीस हज़ार के फ़ोन्स में ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो ये चीज़ आपको ज़्यादा बढ़िया जो है वीवो के टी थ्री एक्स में मिलती है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ दोनों के अंदर है। चलिए बात कर लेते हैं आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए दोस्तों, अगर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो आप इन्फिनिक्स का नोट नोट फोर्टी एक्स खरीद सकते हैं। इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा मिल जाएगी। लेकिन रैम और स्टोरेज के अलावा जितनी भी खूबियाँ चाहे बात हो दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी की, दूसरा अगर आपको कैमरा ज़्यादा बढ़िया चाहिए, तीसरा अगर आपको डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा चाहिए, चौथा आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी चाहिए, पांचवा आपको चार्जर बढ़िया चाहिए, और सबसे मेन चीज़ अगर आपको फ़ोन के अंदर परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो छठी खूबी आपको परफॉर्मेंस भी ज़्यादा बढ़िया जो है वीवो के अंदर मिल जाएगी। तो इन दोनों फ़ोन्स के कंपैरिजन में दोस्तों आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है वीवो का टी थ्री एक्स, कम रेट में ज़्यादा बढ़िया है दोस्तों, प्राइस भी कम है, Features भी ज़्यादा बढ़िया है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको दोनों में कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मुझे तो दोस्तों वीवो का टी थ्री एक्स ही ज़्यादा अच्छा लगा, आप जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप और फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।